Hello everyone, I am Anshu Agarwal और आज का वीडियो आपके लिए बहुत काम का होने वाला है, तो पूरा ध्यान से देखिएगा। आज के वीडियो में हम लोग बहुत सारी बातें करेंगे, लाइक 70 डेज प्लान की बात करेंगे कि CAT 2021 में अब हमारा प्लानिंग क्या होनी चाहिए आगे के लिए, बहुत ही ज़्यादा काम की प्लानिंग की बात करेंगे। ये वीडियो अगर आपने अच्छे से देखा और उसको फॉलो किया, मेन चीज़ है अगर आपने अच्छे से फॉलो किया तो आपके डेफिनेटली मोर देन 95 percentile CAT में आ जाएंगे, ठीक है। और ऐसा मैं अपने एक्सपीरियंस से बोल रहा हूँ कि हर साल मैं कुछ टिप्स देता हूँ, 2-3 महीने पहले वही, है ना, जो जो बच्चे फॉलो कर लेते हैं उनके एक्सपेक्टेड अभी तक जो परसेंटाइल रहते हैं ना, आज की डेट में आपके जो परसेंटाइल आने वाले हैं उससे काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो ही जाते हैं, तो ध्यान से देखना, ठीक है। तो इसमें हम लोग टॉपिक वाइज प्लान भी बनाएंगे, ठीक है। फिर काफ़ी सारे मेल आ रहे हैं हमारे CAT 300 कोर्स के बारे में, तो उसके बारे में बता दूंगा, ठीक है। डिटेल में तो जब लॉन्च होगा तभी बताऊंगा, आज उसके बारे में एक आपको हिंट कर दूंगा और लास्ट में एक आप सबके लिए अच्छा सा सरप्राइज है, तो ध्यान से सुनना, है ना। लास्ट में बहुत ध्यान से आखिरी तक देखना, एक बहुत अच्छा सरप्राइज है आपके लिए, ठीक है। हमारे जो लोग बच्चे कम्युनिटी पोस्ट पढ़ते रहते हैं, है ना, या हमारे शॉर्ट्स अगर देखते रहते होंगे तो उनको एक हल्का सा हो सकता है आइडिया हो इसके बारे में, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। एक चीज़ और, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी कर लीजिए। और नए स्टूडेंट्स को बता दूं, कुछ चीज़ उनको नहीं पता होंगी, हमारे चैनल पे आपको सबसे इजी सॉल्यूशंस मिलेंगे मैथ्स और एल आर डी आई के, खास तौर से एल आर डी आई के भी। एल आर डी आई में गलती से भी ये मत सोचना कि बहुत ईजी आती है, बहुत अच्छा स्कोर आ जाएगा, बहुत ट्रिकी चीज़ है। और हमारे वीडियो कोर्स में भी हमने हर वैरायटी के क्वेश्चन कवर किए हुए हैं एल आर डी आई में, ठीक है। तो अगर आपको कोर्स खरीदना हो हमारा, तो आप हमारा, हमारी website cat I P mat dot com पे जाके कोर्स परचेस कर सकते हैं। बहुत इफेक्टिव कोर्स है, अभी भी टाइम है, अगर आप परचेस करना चाहो, सिर्फ मैथ्स का परचेस करना हो तो सिर्फ मैथ्स का कर सकते हो, सिर्फ एल आर डी आई का करना हो तो वो कर सकते हो, कंप्लीट पूरा पैकेज चाहिए तो वो भी कर सकते हो, अभी भी कर सकते हो, जबरन डामाडोल में मत रहना, ठीक है। प्लस हमारी प्लेलिस्ट पे आप जाइए चैनल पे, प्लेलिस्ट में आपको CAT, XAT, I F T और CMAT के प्रीवियस ईयर सॉल्यूशंस मिल जाएंगे, जिसका हमने बहुत इजी तरीके से एक्सप्लेनेशन किया है, है ना, बहुत ज़्यादा इजी एक्सप्लेनेशन है, वो आपके बहुत काम आएगा और ये आपको एक अलग ही कॉन्फिडेंस आपका बिल्डअप हो जाएगा। आप एक बार CAT के सॉल्यूशन देख के देखना प्रीवियस ईयर के, मैथ्स के और एल आर डी आई के, आपको ऑटोमेटिक कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो जाएगा। कैसे, ये भी मैं बता देता हूँ। नॉर्मली हो सकता है आपको क्वेश्चन देख के लगता हो ये बहुत टफ है, हमसे नहीं बनेगा। एक बार आप मेरा सॉल्यूशन देख लोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि यार ये तो हम जबरन इस क्वेश्चन को टफ समझते थे, ये तो बहुत ईजी है। लाइक हमारे मैथ्स और एल आर डी आई के वीडियो कोर्स में भी ऐसी काफ़ी सारी चीज़ें, जब आप वीडियो लेक्चर अटेंड कर लेते हो तब आपको समझ में आता है यार ये तो इतना ईजी था, हम जबरन इसको टफ समझ रहे थे, ठीक है। तो इतनी चीज़ें ध्यान रखना। और इतनी सारी चीज़ें मैंने अभी जो बोली वो सुन के अगर आपको अच्छा लगा और हमारे चैनल से आपको बेनिफिट हो रहा हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, शेयर जरूर कीजिए और वीडियो को लाइक तो करना ही है, ठीक है।
अब टॉपिक वाइज प्लान में ध्यान रखना। अच्छा, अभी तक पिछले वीडियोस में हम लोग पहले वर्बल एबिलिटी का बनाते थे प्लान, फिर एल आर डी आई का, फिर क्वांट का। इस बार रिवर्स में चालू करते हैं। CAT में फर्स्ट सेक्शन आपका कौन सा आएगा? वर्बल एबिलिटी। देन कौन सा आएगा? एल आर डी आई। देन कौन सा आएगा? क्वांट। टॉपिक वाइज प्लान, प्लानिंग में हम पहले क्वांट की बात करेंगे, फिर हम एल आर डी आई की बात करेंगे और फिर हम वर्बल एबिलिटी की बात करेंगे। एक चीज़ ध्यान रखना, मैं अगर आपको पता हो, है ना, बार बार आप लोगों से एक चीज़ बोलता हूँ कि मॉक टेस्ट देना बहुत ज़रूरी है, मॉक टेस्ट देना बहुत ज़रूरी है। पहले उस पर बात कर लेता हूँ, फिर ये टॉपिक वाइज प्लान। देखो, मॉक टेस्ट देना इसलिए ज़रूरी होता है कि जब आप CAT दोगे ना, तो सबसे पहले आप वर्बल एबिलिटी करोगे, फिर एल आर डी आई। तो कई बार ही क्या होता है, एल आर डी आई और वर्बल एबिलिटी करते करते आपका मेंटली इतने वो थक जाते हो कि आप क्वांट में फिर उतने एनर्जेटिक रहते नहीं हो, तो आप उतना अच्छी परफॉर्मेंस दे नहीं पाते, है ना। इसलिए इन सब चीज़ों से बचना चाहते हो, देखो बहुत सारे फैक्टर होते हैं, उसमें एक फैक्टर ये भी, तो आपको मॉक टेस्ट खूब देने पड़ेंगे, ठीक है। तो मॉक टेस्ट ज़्यादा से ज़्यादा दो, आपके बहुत काम आएगा और डेफिनेटली आपके परसेंटाइल इंक्रीज होंगे। अभी तक भी अगर आप लोगों ने मॉक टेस्ट देना चालू नहीं किया है तो उसको एक आप अपने डेली रूटीन में ले आओ, ठीक है, डेली नहीं वीकली रूटीन में ले आओ, ठीक है। यही आपको बचाएंगे आखिरी में, ध्यान रखना मेरी ये बात, ठीक। तो चलो अब क्वांट की बात करते हैं, है ना। देखो अभी भी हमारे पास सेवेंटी डेज हैं। अगर हम मैथ्स को पार्ट्स में डिवाइड करें, जैसा कि मेरे काफ़ी बच्चे जानते हैं, एक हमने इसको डिवाइड किया हुआ नंबर सिस्टम, देन आप अरिथमेटिक, अलजेब्रा और मेंसुरेशन ज्योमेट्री, है ना। देखो नंबर सिस्टम, इसमें आपकी बहुत सारी चीज़ें आएंगी, यूनिट डिजिट, डबल डिजिट और ये सब, है ना। अगर आई एम अहमदाबाद इस बार पेपर बना रहा है तो अ, 2015 की अगर बात करें तो 2015 की क्वांट तो देखो ऐसी थी जैसे बहुत ही कोई बच्चा भी सॉल्व कर ले, मतलब बहुत ज़्यादा इजी थी। लाइक मैंने बहुत बार एग्जांपल दिया है कि उन्होंने, अ, टोटल नंबर ऑफ फैक्टर का डायरेक्ट फॉर्मूला पूछ लिया था, जिससे काफ़ी इजी इजी क्वेश्चन पूछे थे, ठीक है। तो नंबर सिस्टम से एक या दो क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है। अर्थमेटिक से अच्छे खासे क्वेश्चन आएंगे, सेवन टू एट आप इसमें से मान लो, अलजेब्रा में से भी सेवन टू एट मान लो, मेंसुरेशन ज्योमेट्री से भी इतने मान लो करीब, है ना। इक्वल इक्वल ऑलमोस्ट वेटेज रहता है, और नंबर सिस्टम से बचे हुए एक दो क्वेश्चन, ठीक है। इसलिए हमने ये चार पार्ट में अलग से इनको डिवाइड किया है। तो चार पार्ट हैं और आपके पास दिन कितने, सेवेंटी डेज। नंबर सिस्टम को अगर आप एक हफ्ते में भी कर लो मैक्सिमम, अभी भी टाइम है, आप सेवन डेज में नंबर सिस्टम बहुत अच्छे से कर सकते हो, ठीक है। सेवन डेज आप इसमें लगा सकते हो। अर्थमेटिक में देखो ratio, average, percentage, time and work, time speed distance. अब टाइम स्पीड डिस्टेंस जो है देखो, इससे two to three question definitely आते आएंगे ही आएंगे, है ना। तो देखो ratio, average, percentage, profit loss, तो रेशियो एवरेज से आए ना आए, लेकिन परसेंटेज प्रॉफिट लॉस से आपको पता है दो से तीन क्वेश्चन आ सकते हैं। फिर टाइम एंड वर्क से कई बार आता है, कई बार नहीं आता, चलो एक आध उसका ही मान लो। टाइम स्पीड डिस्टेंस बहुत इंपॉर्टेंट है, दो से तीन क्वेश्चन उससे पक्का ही आएंगे, ठीक है। Simple interest, compound interest, mixture alligation, इससे अब किस्मत है, आना है आएगा, नहीं आना है नहीं आएगा, लेकिन श्योरिटी किसकी है, परसेंटेज प्रॉफिट लॉस से आएगा ही दो तीन क्वेश्चन, टाइम स्पीड डिस्टेंस से दो तीन क्वेश्चन आएंगे, टाइम एंड वर्क से एक आती आएगा, ठीक है। तो पूरी अर्थमेटिक सबसे, अगर मैथ्स का सबसे एक आसान पार्ट की बात करूँ इन चारों पार्ट्स में जो हमने डिवाइड किया है, तो अर्थमेटिक ही है। तो अर्थमेटिक आप फिफ्टीन डेज मैक्सिमम में पूरी कंप्लीट कर सकते हो, अभी भी टाइम है। अभी एक चीज और बताऊंगा, उस पर भी ध्यान रखना। अलजेब्रा, अलजेब्रा देखो ऐसी चीज है, अलजेब्रा से अगर क्वेश्चन आएंगे तो नॉर्मली वो मीडियम टू हाई लेवल के ही रहते हैं। अलजेब्रा से इजी नहीं आता। देखो इजी आएगा अर्थमेटिक्स से, ध्यान से समझना, सॉरी, इजी आएगा अर्थमेटिक्स से। अलजेब्रा से नॉर्मली आप CAT के प्रीवियस ईयर कितने भी क्वेश्चन देख लो, अलजेब्रा आपको मीडियम टू हाई लेवल ही मिलेगी। तो आप में से जितने भी नॉन मैथ्स वाले हैं, मेरी उनको पर्सनल सजेशन है कि वो number system then arithmetic then mensuration geometry पे बहुत ज़्यादा फोकस करना। अलजेब्रा से डरते अगर हो और आपको समझ में नहीं आती है इन केस, तो अब आपको वो छोड़ देना चाहिए, क्योंकि अब हमारे पास दिन ज़्यादा नहीं बचे। हाँ, हर टॉपिक के बेसिक बेसिक फॉर्मूले कर लेने चाहिए, ताकि इन केस कोई डायरेक्ट फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन आ गया तो हमसे बन जाए। लाइक जैसे अभी मैंने आपसे कहा था कि नंबर सिस्टम <clears throat> सीधे फॉर्मूला पूछ लिया था, वैसे अलजेब्रा में डायरेक्ट फार्मूला बेस्ड कोई आ गया, शॉर्ट ट्रिक वाले जो हम लोग बहुत सारे बताते रहते हैं, जैसे हमारे वीडियो कोर्स में भी, वो डायरेक्ट शॉर्ट ट्रिक वाला कोई आ गया तो हमने कर लिया, ठीक है। नहीं तो normally medium to high level का ही जाएगा और इसका लेवल थोड़ा सा अच्छा रहता है, ठीक है। तो अलजेब्रा बहुत सोच समझ के करना, इसमें आप 25 डेज अप्रॉक्स में पूरी अलजेब्रा कर सकते हो, है ना, टाइम लगेगा। अब आपके ऊपर ये 25 डेज में करना है, 15 डेज में बेसिक बेसिक कर लेना है, ठीक है। अब आते हैं मेंसुरेशन ज्योमेट्री पे। मेंसुरेशन ज्योमेट्री में आप अगर अपन मोटा मोटा 13 डेज लें तो देखो कितने दिन हो गए, 20, और फोर्टी, सिक्सटी डेज में देखो पूरा अपना प्लान हो रहा है टॉपिक्स खत्म करने का। मेंसुरेशन ज्योमेट्री ऐसी है, अगर फाइव टू सिक्स क्वेश्चन आए तो उसमें एक या दो ही मैक्सिमम ऐसे आएंगे जो टफ होंगे, बाकी सब इजी होंगे। तो मेंसुरेशन ज्योमेट्री बहुत अच्छे से कर लेना। हाँ, ये एक चीज़ है इसमें कि बहुत सारे पॉइंट्स होते हैं, लेकिन आपको थर्टीन डेज उसके लिए दिए भी हैं मैंने, है ना, मैंने नहीं दी, वो आपको खुद निकालने, ठीक है। तो थर्टीन डेज में आप मेंसुरेशन ज्योमेट्री भी बहुत अच्छे से कर सकते हो, ठीक है। उम्मीद इतना मेरा पार्ट समझ में आ गया होगा। तो अगर आपको मेरे बहुत सारे पिछले वीडियो भी याद होंगे तो हमेशा ध्यान रखना, मैंने एक ही चीज़ कही है कि CAT दो महीने से ज़्यादा का एग्जाम नहीं है। तो देखो ये भी जो मैंने टाइम टेबल बनाया दो महीने में, बल्कि इसमें भी कई दिन कम हो सकते हैं, अलजेब्रा ट्वेंटी फाइव डेज बहुत ज़्यादा दिए, ठीक है। और एक चीज़ ध्यान रखना, कॉन्फिडेंस लाने के लिए अगर आपका मान लो कॉन्फिडेंस लूज हो रहा हो तो इसमें CAT के प्रीवियस ईयर पेपर जरूर करना। तो अगर आप CAT को लेके थोड़ा सा भी डिमोटिवेट हो रहे होगे तो आपका मोटिवेशन वापस आ जाएगा, ठीक है। प्लस और ज़्यादा भी मोटिवेट होना हो, उससे भी ज़्यादा, तो हमारा यूट्यूब पे फ्री में पूरे सॉल्यूशंस पड़े हुए हैं, हमारे वीडियो सॉल्यूशंस जरूर देखना, आपका कॉन्फिडेंस ऑटोमेटिक इंक्रीज हो जाएगा, ये गारंटी मेरी, ठीक है। उम्मीद है क्वांट का समझ में आ गया होगा। अब एल आर डी आई की बात करें, देखो ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन आएंगे, लास्ट ईयर टोटल फाइव सेट्स आए थे, है ना। कुछ क्वेश्चन सिक्स के थे और कुछ क्वेश्चन फोर क्वेश्चंस के थे, है ना। तो ऐसे ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन थे, आई थिंक सिक्स के थ्री सेट्स थे, है ना। तो एटीन क्वेश्चन ये हो गए और फोर क्वेश्चन के दो सेट थे, है ना। तो एट या ट्वेंटी फोर थे आई थिंक। तो ट्वेंटी फोर में फोर के थ्री सेट्स होंगे और सिक्स के टू होंगे, ऐसा था। ट्वेंटी फोर क्वेश्चन थे, हाँ। तो सिक्स के दो सेट। अब देखो ये मत समझ, अब कई लोगों की मेंटेलिटी क्या होती है, ध्यान से समझना मेरी बात को। वो सोचते हैं कि अगर छः का सेट है तो टफ होगा, फोर का है तो इजी होगा, ऐसा कुछ नहीं होता, ठीक है। कि सिक्स का सेट आएगा तो टफ होगा, फोर का सेट आएगा तो इजी होगा। तो सिक्स का सेट कई बच्चे लास्ट ईयर पढ़े ही नहीं थे, ऐसी गलती मत करना। कई बार सिक्स का सेट भी इजी आ जाता है। हाँ, लास्ट ईयर एक सरप्राइज था कि CAT ने क्या किया था, फोर के सेट, सेट थ्योरी में फोर के सेट से क्वेश्चन पूछ लिए थे। तो अब ऐसा कोई सरप्राइजिंग एलिमेंट आ गया तो अलग बात है, अगर आपको उसमें फिर आता होगा तो ही करोगे, नहीं आता होगा नहीं करोगे। हमारे वीडियो कोर्स में ये भी हमने फोर का सेट बहुत अच्छे से समझाया हुआ है। तो सिक्स के अगर दो सेट आए तो ट्वेल्व क्वेश्चन ही हो गए, फोर के थ्री सेट आए तो ट्वेल्व क्वेश्चन ही हो गए, तो टोटल ये। तो इसमें आपके टोटल फाइव सेट्स हैं, फाइव सेट में से थ्री सेट्स भी कर लिए तो आप मान के चलो मोर देन नाइन्टी फाइव percentile कहीं नहीं गए। इसको करने का तरीका कुछ नहीं है, ये आप सिर्फ मॉक टेस्ट के थ्रू करो, क्योंकि देखो एल आर डी आई में मेन चीज़ क्या है, मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ अगर समझ में आ पाए तो। एक तो आपने अगर अभी तक पढ़ाई कर ली हो तो अच्छी बात है, जैसे कि हमने टॉपिक वाइज बताया था, हर चीज़ करवा दी हमारे वीडियो कोर्स में, चलो उसको साइड में रखते हैं। मेन चीज़ क्या है, एल आर डी आई जो है ये पूरा का पूरा टाइम मैनेजमेंट है इसमें। और टाइम मैनेजमेंट इसलिए क्योंकि इसमें क्या होता है, टाइम कब आपके ये 40 मिनट ख़त्म हो जाएंगे पता ही नहीं चलेगा आपको। 40 मिनट का ये जो सेक्शन होगा, ये 40 मिनट कब ख़त्म हो जाएंगे आपको पता ही नहीं चलेगा, है ना। तो ये 40 मिनट्स का अगर आपको मैक्सिमम यूटिलाइजेशन करना है तो ये सिर्फ और सिर्फ आप मॉक दे के ही सीख सकते हो। चीज़ समझ में आ रही? तो अगर पर वीक आप मॉक दे रहे हो, सिर्फ उससे ही आपकी CAT की एल आर डी आई की बहुत अच्छी प्रैक्टिस हो सकती है। मॉक में आपको कोशिश करनी कि 40 मिनट में 40 मिनट्स में ज़्यादा से ज़्यादा सेट करके और 100% एक्यूरेसी के साथ करना है, तुक्का नहीं लगाना है। सिर्फ इस तरीके से आप एल आर डी आई की तैयारी कर लो। और अगर उससे भी ज़्यादा करनी है तो ज़्यादा से ज़्यादा रोज़ एक, एक, एक सेट एल आर का, एक सेट डी आई का कर लो, मोर देन इनफ है। लेकिन एक सेट एल आर एक सेट डी आई करने से ज़्यादा बेनिफिट इसमें तब भी हो पाएगा जब आप मॉक टेस्ट दोगे, नहीं तो आप बेनिफिट नहीं उठा पाओगे। ये चीज़ मेरी लिख के रख लो, इसमें आपको सिर्फ मॉक टेस्ट से ही हेल्प मिलेंगी। क्लियर? उम्मीद है ये भी समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं वर्बल एबिलिटी। अब जैसा कि आप लोग जानते हो, इसमें मेजर पार्ट जो होता है, मेजर पार्ट क्या होता है, आरसी और सेमी मेजर बोलना चाहिए होता है पैराजम्बल्स। तो देखो दो ही चीज़ें हैं जिनसे पूरा ये CAT खत्म हो जाता है। ग्रामर पूछते नहीं है ये लोग, वोकेबलरी पूछते नहीं है। तो आरसी वही जो हमेशा बोलते आ रहा हूँ, अभी भी वही बोलूँगा, आरसी रोज दो सेट आरसी के करो, न्यूज़पेपर रोज आधे से एक घंटा पढ़ो, 1 आवर डेली रीडिंग की हैबिट अभी भी बना लो। न्यूज़पेपर पढ़ना ही बेनिफिशियल रहता है क्योंकि उससे आपका करंट अफेयर्स भी अच्छा होता है और आगे जाके आपको ये पीआई में भी खूब काम आएगा। तो एक न्यूज़पेपर पढ़ने के बहुत सारे इंटेंजिबल बेनिफिट्स भी होते हैं, ठीक है। तो आरसी करने के लिए न्यूज़पेपर डेली पढ़ो, प्लस दो आरसी का एक नियम बना लो कि डेली टू आरसी हमको सॉल्व करना ही करना है, plus 5 parajumbles daily solve करो। 5 पैराजम्बल भी डेली सॉल्व करोगे विदाउट ऑप्शन तो आपकी एक बहुत अच्छी तैयारी हो जाएगी। प्लस मॉक टेस्ट तो देना ही है, ठीक है। तो उम्मीद है इतनी चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आ जाएंगी, आ गई होंगी। अब बात करते हैं मॉक टेस्ट की। मॉक टेस्ट में हर वीडियो में चिल्ला रहा हूँ, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पर वीक आप 2 टेस्ट अब देना चालू कर दो, अगर आपके पास मॉक टेस्ट सफिशिएंट पड़े हुए हैं तो। पर वीक 2 टेस्ट दो, एक भी दोगे चलेगा, है ना। कुछ टेस्ट बचा लेना और वो नवंबर में, नवंबर में टेंथ नवंबर टू ट्वेंटी सेकेंड नवंबर, इसमें आप मॉक टेस्ट की फ्रिक्वेंसी बढ़ा देना देने की, ठीक है। आखिरी के समय पे थोड़े ज़्यादा मॉक देना। और twenty second November to twenty eighth November जो आएगा उसमें ज़्यादा मॉक मत देना। वो आप डिसाइड तभी करना जब आपका टेंथ और ट्वेंटी सेकेंड नवंबर के बीच में जो आपकी परफॉर्मेंस रहेगी, वो परफॉर्मेंस कैसी, उसके हिसाब से आप ट्वेंटी सेकेंड नवंबर के बाद मॉक देना। अगर हर मॉक अच्छा दे रहा है तो ट्वेंटी सेकेंड नवंबर के बाद भी आप मॉक कंटिन्यू कर सकते हो। लेकिन अगर मान लो मॉक में ऊपर नीचे हो रहा है तो उसमें मैं एक तरीका बताता हूँ, वो खैर उस समय मैं आपको फिर से बता दूंगा, है ना। तो उस समय एक वीडियो मॉक से रिलेटेड फिर ले आऊँगा नवंबर में, ठीक है। अब काफ़ी बच्चे पूछ रहे हैं कि सर CAT 300 कब आएगा, CAT 300 कब आएगा, ठीक है। हर साल इससे काफ़ी बच्चों को वेट रहता है। इस बार बस एक हिंट दे देता हूँ, जैसा कि आई एम अहमदाबाद बना रहा है तो इस बार जो हमारा CAT 300 रहेगा वो पूरा आई एम अहमदाबाद किस हिसाब से पेपर बना सकता है उस पर कंसंट्रेट करके ही हम अपना आई CAT 300 बनाएंगे। अभी इस पर वर्किंग भी चालू हो गई है। नॉर्मली हम हमारा जो भी 300 सीरीज़ रहती है वो मेन एग्जाम के एक महीने पहले ही लॉन्च करते हैं। जैसे ट्वेंटी एट्थ नवंबर को CAT है तो ट्वेंटी एट्थ अक्टूबर या उसके थोड़ा भी पहले लाएं तो आप मान के चलो फिफ्टींथ अक्टूबर के बाद ही आएगा, ठीक है। अब उसके लिए आपको हमारे चैनल से जुड़े रहना पड़ेगा, जब भी कोई नोटिफिकेशन आएगा आप इसको फॉलो कर लेना, ठीक है। अब बात करते हैं एक बहुत बड़े सरप्राइज की, ठीक है। इस बार हम लोग हमारी टॉपिक वाइज टेस्ट सीरीज जो है, topic-wise test series, ये हम लोग कुछ बच्चों को फ्री में प्रोवाइड करने वाले हैं। तो ये टॉपिक वाइज टेस्ट सीरीज जो रहेगी ये सिर्फ CAT 2021 के एस्पिरेंट्स के लिए रहेगी। तो कुछ चुनिंदा बच्चे जो होंगे, चुनिंदा बच्चे, अब वो चुनिंदा कौन होंगे उसके लिए आपको हमारे अगले एक दो वीडियो तक का वेट करना पड़ेगा या दो चार दिन का वेट करना पड़ेगा। तो CAT के रजिस्ट्रेशन की डेट जैसे आपको पता ही ट्वेंटी सेकेंड सितंबर तक हो गई है, तो उसी के आसपास हम लोग हमारा एक वीडियो लाएंगे जिसमें आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया चेक करने का, उसमें एलिजिबल कौन-कौन होगा उसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहेगा, ठीक है। तो वो वीडियो का आप वेट कीजिए, है ना। तो जितने भी लोग एलिजिबल होंगे उनको हम लोग फ्री में हमारी topic wise test series provide करेंगे, जिसमें कि मोर देन 150 topic-wise test आपको मिलेंगे, ठीक है। मोर देन 130 आई थिंक या 150 इसी के आसपास कुछ टेस्ट हैं, ठीक है। तो तब तक आप हमारे वीडियोस का वेट कीजिए। उम्मीद है कि आपको आज का वीडियो बहुत अच्छे से पसंद आया होगा। Thanks for watching this video.